नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और हमारे खास कार्यक्रम चर्चा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और चर्चा में आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं भारतीय सिनेमा जगत के एक ऐसे अभिनेता जिनके समर्थ अभिनय की चर्चा उनके समय में भी होती रही और आज भी होती है। एक सुपरस्टार के तौर पर हम उनको पहचानते हैं और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, एक अभिनेता और एक बेमिसाल अभिनेता होना ये तो उनके व्यक्तित्व का एक बहुत अहम पक्ष है ही, लेकिन उसके साथ उनके भीतर एक विचारक, एक दृष्टा, एक अपने समय परिस्थितियों को देखते हुए आगे बढ़ते हुए निरंतर अपने समय की परिस्थितियों को न सिर्फ देखना बल्कि उन पर टिप्पणी करना और कोशिश ये भी करना कि सार्वजनिक जीवन में आकर उन सारी चीज़ों पर कहीं ना कहीं कुछ निर्णायक रूप से विनम्रता के साथ अपनी भूमिका को अदा भी करना, ये भी उनका चरित्र और उनका स्वभाव रहा है। इसीलिए वो अपनी पीढ़ी में भी एक अलहदा व्यक्तित्व के तौर पर, एक अभिनेता के तौर पर देखे गए। और आज भी अगर मैं बात करूं और उनको जब भी मैं देखता हूं तो वसीम बरेलवी साहब का वो शेर मुझे ज़रूर याद आता है कि उसूलों पर आंच आए तो टकराना ज़रूरी है, जो ज़िंदा हो तो ज़िंदा नज़र आना ज़रूरी है। और यही उनका अंदाज़ है। और अभी तो वो युवा ही हैं, हालांकि कहने वाले कहते हैं कि सत्तर पार कर चुके हैं, लेकिन उसके बाद भी उनकी खनक, उनका अंदाज़ और उनकी चमकती हुई आंखों में मैं देखता हूं तो मुझे लगता है कि अभी तीस से ऊपर ही कुछ होंगे वो। तो मुलाकात करिए, मेरे साथ हैं नामचीन अभिनेता, सुपर सितारे रहे और उतने ही महत्वपूर्ण एक राजनेता रहे शत्रुघ्न सिन्हा जी से। बहुत स्वागत करता हूं सर आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आपके बंसल न्यूज का, और बहुत अच्छे से पेश किया आपने, आपका आभार प्रकट करता हूं।
जी जी, बहुत धन्यवाद सर, बहुत धन्यवाद ji.
Thank you Sharad ji, thank you.
पहला मेरा प्रश्न यही होगा, क्योंकि आपको मैंने कहा कि आप एक दृष्टा की तरह, एक विचारक की तरह भी अपने समय को देखते रहे हैं। आप उस समय भी आपने बहुत ऊर्जा के साथ उस समय को भी आपने देखा है जब एक क्रांति बिहार में खड़ी हुई थी जयप्रकाश जी के नेतृत्व में, और आज भी आप देख रहे हैं कि समय कितना बदलता चला जा रहा है। समय की इस नदी में बहुत पानी बह चुका है, लेकिन आप कहाँ देखते हैं कि भारत आज कहाँ खड़ा है? अगर मैं राजनीतिक दर्शन और राजनीतिक चेतना की भी बात करूं, आपके दौर के युवा की बात करूं और आज के दौर के युवा की बात करूं, बहुत सारा परिवर्तन है, लेकिन आप इसको कैसे देखते हैं? हम कहां स्टैंड कर रहे हैं, क्या चुनौतियां हैं, क्या अच्छी चीजें हैं और क्या ऐसी चीजें हैं जिनसे बचकर हमको चलना है? जी
बहुत बहुत धन्यवाद आपका बंसल जी, द्विवेदी जी, शरद जी।
हम्म। जी सर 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 जी।
सबसे पहले तो बताना चाहूंगा कि यहाँ पे हमारा भारत तो बहुत ही मजबूत है और बहुत ही संपन्न है, इसमें दो राय नहीं है।
हम्म। जी।
भारत ने इतनी तरक्की की है, इतनी उन्नति की है और इसमें देश के राष्ट्र निर्माताओं का बहुत बड़ा योगदान है।
जी।
जैसे हमारे परम आदरणीय महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, मौलाना आजाद और इन तमाम लोगों के साथ साथ आपने देखा बाद की पीढ़ी में भी, जैसे कि लाल बहादुर शास्त्री हों, कि इंदिरा गांधी जी हों, कि हमारे अपने रा, राजीव गांधी जी हों, कि अभी भी राहुल गांधी, उनकी पूरी टीम, इन्होंने बड़ी कोशिश की है और खासकर उस पीढ़ी ने तो गजब किया है कि देश को इतना संपन्न, इतना मॉडर्नाइजेशन के साथ आगे बढ़ाया है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी। जी जी। हम्म। हम्म।
ये जितने आईआईटीज हैं, ये जितने आईआईएम्स हैं, जितने सारे ब्रिजेस हैं, जितने भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट, यानी जितनी बातें आपने देखी हैं वो उन लोगों का उसमें प्रमुख योगदान है।
हम्म। जी।
जिस तरह की आजादी में, देश की आजादी में उनका सबसे प्रमुख योगदान रहा, उसी तरह देश के निर्माण में भी बहुत बड़ा योगदान रहा उन लोगों का।
जी। हम्म हम्म।
और रही बात कि धीरे धीरे बाद के लोगों ने, जिसमें हमारे भूतपूर्व भूतपूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी भी रहे, जिन्होंने अपनी सूझबूझ से और दार्शनिक दूरदर्शिता से उन्होंने देश को और मजबूत किया और दुनिया के सामने एक अणुशक्ति बन के हम पैदा हो गए, क्या एटॉमिक पावर, यानी उन्हीं के साथ और क्रमशः बढ़ते बढ़ते हमारा विकासशील देश, देशों में से नाम रहा, विकासशील देशों में हम रहे, लेकिन हम लोग उससे भी ऊपर सबसे ज्यादा विकासशील देश जो रहे हैं दुनिया में, उनके करीब करीब नजदीक आने की प्रक्रिया में हम लग गए और ये बहुत अच्छा हुआ, बहुत बढ़िया हुआ।
हम्म। जी जी। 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 हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
यह देश में आज दुनिया में जितने बड़े बड़े ज्यादातर साइंटिस्ट हों या सीईओज हों या आपको डॉक्टर्स हों, वैज्ञानिक हों, कि आपको इंजीनियर्स हों, ये जितने चाहे आईटी का ये प्रोफेशन हो, जितने जगह आप देखेंगे ज्यादातर भारतीयों को देखेंगे और भारतीयों को उस हद तक लाने में, पहुंचाने में, भारत को आगे बढ़ाने में इन राष्ट्र निर्माताओं का बहुत बड़ा योगदान रहा।
जी। हम्म। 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 हम्म।
हम उनको प्रणाम करते हैं। लेकिन हाँ, दूसरी ओर आज जो देश की आज की स्थिति है, जिसने आपसे बातचीत कर रहा हूं, तो उसमें हमने देखा, पहले हम सिर्फ मजदूरों का पलायन देखते थे, हमारे मजदूर परिवार के लोगों का, अब तो पलायन के साथ साथ उनके ऊपर जो घनघोर संकट देखी है कुछ दिनों में, खासकर महामारी के दौरान, महामारी के पहले भी, जिस तरह से बेरोजगारी देखिए अभी, जिस तरह से लॉकडाउन में बंद हम लोगों की जो आर्थिक अवस्था जितनी खतरनाक और गंभीर हो गई है, ये तो किसी ने सोचा भी नहीं था।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
आज देखिए करोड़ों लोग बेरोजगार हैं आज के दिन, उसमें महामारी का भी हाथ है, उसमें नोटबंदी का भी हाथ है कि नोटबंदी असंगठित क्षेत्र तो नोटबंदी में कैश से ही चलता है, कैशलेस से नहीं चलता है, कैश से चलता है।
हम्म हम्म। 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 जी।
तो हमारे अच्छे अच्छे लोग वो रास्ते पे आ गए, अच्छे अच्छे लोगों की दुकान बंद हो गई, छोटे छोटे व्यापारी तबाह हुए, काफी लोग, किसानों की हालत, मजदूरों की हालत, यंगर जनरेशन की हालत, रोजगार जो डेली रोज कुआं खोदते थे, रोज पानी पीते थे, उन लोगों के साथ जो गुजरी है, ये बहुत ही कई बार तो कहना पड़ता है कि एकदम बहुत दयनीय स्थिति में देखा हमने उनको।
हम्म हम्म।
और उसमें हम लोग, यानी हम ये कह रहे हैं तो हम सरकार पे ही नहीं कह रहे हैं, हम समाज सरकार सबको कह रहे हैं कि समाज सरकार सबने मिलके जितना कर सकते थे या जैसा जितना क्या उसके करीब भी नहीं पहुंच सके।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। हम्म हम्म।
तो आज के दिन में अगर आप बात करें तो एक चिंता की घड़ी है, एक तरफ महामारी है, नीम है, उस नीम के ऊपर करेला है, महाबेरोजगारी है, महा आर्थिक संकट है।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
आज बताइए 24% करीब करीब तेईस तेईस दशमलव नौ प्रतिशत आज हमारे जीडीपी की हालत जो हुई है, माइनस में चले गए हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
किसी ने ठीक कहा है, इसके शून्य तक में ही आने में कितने न, भगवान न करे वह लगता है कितने साल लग जाएंगे शून्य तक ही आने में।
हम्म। जी। जी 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 जी।
जब तक हम तमाम लोग चुस्त और दुरुस्त नहीं हुए, जब तक सरकार के साथ साथ समाज और समाज को अंकुश भी रखना पड़ेगा सरकार पे, चाहे किसी की सरकार हो, चाहे कोई भी सरकार हो।
हम्म। हम्म। जी जी जी।
तो आज की हालत तो ये है कि हमें फिर से एक बार संघर्ष के लिए, जूझने के लिए, लड़ने के लिए और इन सब कामों को करते हुए आगे बढ़ने के लिए एक हौसला अफजाई की जरूरत है सही तरीके से, एक मजबूती की जरूरत है और आप सब लोगों का आशीर्वाद और प्यार और सब सहयोग की जरूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो आज का भारत तो वो दिख रहा है।
बिल्कुल जी। बिल्कुल, आपने बहुत बखूबी आपने इसकी पूरी व्याख्या की है। किस तरह देखते हैं आप ये बिहार जो नालंदा का बिहार रहा है, जो तक्षशिला का बिहार है, जो आज भी मेधा और प्रतिभा का बिहार है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में छा जाने वाला बिहार है, बॉलीवुड में शत्रुघ्न जी की तरह अपना रंग जमाने वाला बिहार है, ये बिहार क्या कुछ इस चुनाव में किस दिशा में जाता हुआ बढ़ सकता है, किस तरह देखते हैं आप इस चुनाव को? हम्म।
किस दिशा में जाता हुआ दिख रहा है उससे पहले मैं शरद जी कहना चाहूंगा कि आज के हालात में, मैं पहले भी कह चुका हूं, इसलिए मैं पब्लिक डोमेन में इस बात को इस बात को ला चुका हूं।
जी। हम्म। हम्म।
अभी सही वक्त नहीं है चुनाव का, भले घोषणा कर दी हो।
जी जी जी।
दो चीजों पे मैं कहना चाहूंगा। एक तो घोषणा की छह चरण में चुनाव, क्या भाई
हम्म हम्म।
जी।
महामारी के वक्त में एक तो आप चुनाव करवा रहे हैं, हमारे बड़े सारे ऑपोजिशन के लीडर्स और रूलिंग पार्टी के भी बहुत लोगों को हमने चिंतित देखा है बिहार में कि क्या चाहते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जैसा तेजस्वी यादव ने कहा था या और लोगों ने कहा कि आप चाहते हैं कि सिर्फ वोटिंग के बाद सीधे कुछ लोग अस्पताल में जाएं।
हम्म, हम्म।
आज वहां पे आज दुनिया को पता है कुछ मजबूरियां हैं, कुछ कमजोरियां हैं हमारी, और उसकी वजह से बिहार में ना ढंग का उतना नहीं हो पा रहा है, ना टेस्टिंग उतना हो पा रहा है, ना उतनी सहूलियतें हैं, ना उतनी फैसिलिटीज हैं, ना उतने अस्पताल हैं, ना उतने पेशेंट डॉक्टर्स रेशियो है उस, उस हिसाब से।
हम्म। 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 जी।
और उसके बाद आप ये कर रहे हैं, वो प्रभु के भरोसे तो डाला हुआ है हमने पूरे देश को ही आज लगता है।
हम्म।
एक तो जैसे चाइना का खतरा और मैंने जो बातें हो रही उस पर हम बाद में आएंगे, लेकिन बिहार में तो साफ दिख रहा है कि आप प्रभु के भरोसे पूरा छोड़ना है, अरे कुछ खुद भी तो कीजिए।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
क्या, क्या आसमान टूट पड़ेगा अगर आप चुनाव कुछ दिन बाद कर लेंगे तो?
हम्म, हम्म।
अभी क्या आप चाहते हैं सिर्फ सारी रैलीज वर्चुअल रैलीज हों?
हम्म, हम्म, हम्म।
आप चाहते हैं कि सब लोगों को सिर्फ घर में बैठा जाए और घर में चूंकि कुछ लोगों को सूट करेगा सत्ताधारियों को।
हम्म। जी।
धन शक्ति का दुरुपयोग के बारे में कितना जिक्र हो चुका है कि वर्चुअल रैली में इतना खर्चा कर रहे हैं और बिहार के अस्पतालों पे, मरीजों पे, डॉक्टर्स रेशियो पे, पेशेंट रेशियो पे, उस पर खर्चा नहीं कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी।
उस पे अगर करेंगे, मैं तो भारत सरकार से भी कहता हूं, करबद्ध प्रार्थना करता हूं, बिहार हमारी शक्ति है और बिहार ही हमारी कमजोरी है, जैसा कि आपने कहा।
हम्म। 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 जी, जी।
हम हिंदुस्तानी हैं, लेकिन चूंकि वो मेरा जन्म स्थान है, वहां से लगाव है, वहां से जुड़ाव है, तो बिहार की स्वाभाविक तौर पे चिंता बहुत ज्यादा होती है।
जी, जी, जी। हम्म। हम्म।
हमारी मजबूती भी है और हमारी कमजोरी भी है।
जी, जी।
अब रही बात शरद जी की, एक तो चुनाव की उन्होंने अभी भी जाना चाहिए सही प्लेटफॉर्म पे।
हम्म। हम्म।
अगर ये चुनाव इलेक्शन कमीशन अगर नहीं मान रहा है या कुछ और कारणों से भी, तो इलेक्शन कमीशन तो पिछली बार ईवीएम मशीन के मामले में बहुत हंगामा हुआ था, नहीं माना था इलेक्शन कमीशन, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने भी नहीं माना उसको।
जी। जी हाँ। जी।
लेकिन ईवीएम के मशीन के बारे में आज भी लोगों को बहुत शक है और इस बार तो बहुत अपॉर्चुनिटी मिल सकते हैं, ऐसा लोगों का मानना है, और मिल सकते हैं, क्योंकि एक तो बिहार का इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट इलेक्शन है इस वक्त में।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
दिशा की बात की किस दिशा में बिहार जाएगा, सब लोगों की नजरें टिकी हुई हैं और उसके बाद बंगाल पे।
हम्म। हम्म, हम्म।
ऊपर से आपने इनका कह दिया कि सो, अ, ईवीएम मशीन आपने खुद देखा पिछली बार, उसके दुरुपयोग के चांसेस बहुत ज्यादा है इस बार।
जी। हम्म।
पिछली बार देखा पूरे बिहार में कैसे कोई यकीन करेगा कि 40 सीटों में से 39 सीटें चली गई उन लोगों के पास, एक सीट आई ऑपोजिशन के पास, महागठबंधन के पास एक सीट, मध्य प्रदेश में एक सीट आई, राजस्थान में नहीं आई,
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म।
हम्म।
बंगाल में उसी एरिया में जो बिहार से जुड़ा हुआ, उस एरिया में क्या क्या नहीं धांधली हुई और लोग कहते हैं और क्या क्या नहीं हुआ ईवीएम का।
हम्म। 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 हम्म।
चुनाव के साथ साथ ईवीएम की का डर, महामारी का डर, महामारी का सन्नाटा, बेरोजगारों की भीड़, लोगों के अंदर गुस्सा, चारों तरफ लोग त्रस्त और ग्रस्त हैं आज के इस पूरे सिचुएशन से।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी।
और उस समय आपने अनाउंस की घोषणा कर दिया, ऊपर से अनाउंस की घोषणा की और आपने छह चरण में कर दिया।
हम्म।
क्यों भाई?
जी।
आज तो आप बहुत डेवलपमेंट की बात करते हैं, आज तो कहते हैं बहुत अच्छा हो गया मामला, देश में सुख शांति है।
हम्म। हम्म।
आप कहते हैं किसी का नाम लेके हमारे दोस्त ही हैं, भारत के प्रधानमंत्री हैं, नारा देने में तो सबसे आगे आ जाते हैं उनके लोग और हमारे लोग भी कि मोदी है तो मुमकिन है।
हम्म।
तो मोदी है तो ये मुमकिन है कि आज के दिन भी इस सन्नाटे में भी आपको छह चरण में करना पड़े।
हम्म।
अब भी भी लोगों को इलेक्शन पोस्टपोन करने के लिए इन गंभीर समस्याओं को देखते हुए सही प्लेटफॉर्म पे जाना चाहिए और इसे जितना हो सके थोड़ा पोस्टपोन कराना चाहिए।
हम्म।
ज्यादातर ब्यूरोक्रेट्स, प्रोफेशनल्स, इंटेलेक्चुअल्स, चाहे जयप्रकाश नारायण जी की बात नहीं कर रहा हूं और सिर्फ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की बात नहीं कर रहा हूं, बड़े बड़े लोगों की बात मैं सबका कर रहा हूं कि सबसे ज्यादा बिहार में है, बिहार में इतना टैलेंट है, उनको एक सही मौका फिर से मिलना चाहिए, हमारे छात्रों को सही अवसर फिर से मिलना चाहिए।
हम्म। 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 बिल्कुल आपने ठीक कहा। जी। हम्म। हम्म। जी जी। मिलना चाहिए। जी। बिल्कुल, ये बहुत अहम बात है सर।
क्या कि घर छोड़ के जी दिल्ली ना जाए, बाकी जगह ना जाए।
जी, बहुत अहम बात है। जी, मैं अगले सवाल की तरफ आता हूँ।
जी
ये भी थोड़ा दार्शनिक और विचार से जुड़ा हुआ प्रश्न है। आ, हम ये महसूस कर रहे हैं कि एक खिड़की होती थी कुछ साल पहले परिवार में भी, जिस खिड़की को बुजुर्गों की तरफ वो खिड़की खुलती थी और उस उस तक उस खिड़की तक पहुंचने का पुल जो है वो जॉइंट फैमिली हुआ करती थी। आप बड़ी आसानी से उस पुल के सहारे उस खिड़की को खोलते थे और अपने बुजुर्गों से रूबरू होते थे और जो भी समस्याएं और पेचीदगियां होती थी उनका हल लेके लौटते थे। पार्टी और संगठनों में भी यही व्यवस्था थी कि एक प्लेटफॉर्म होता था, आप अपनी बात कहते थे, अपनी बात रखते थे, वो विरोध की हो, आलोचना की हो, प्रशंसा की हो, वो बराबर सुनी जाती थी। आज हम ये देख रहे हैं कि समाज में शायद वो खिड़की बंद हो रही है। वो खिड़की मुंबई फिल्म जगत में भी बंद हो रही है। अजीब अजीब से बयान आ रहे हैं, डोप टेस्ट कराइए, ऐसा लग रहा है कि मुंबई में हर अभिनेता ड्रग्स लेता है। राजनीतिक दलों में ये परेशानी है, बात कांग्रेस की हो, बीजेपी की हो, समाजवादी पार्टी की हो, बीएसपी की हो, आरजेडी की हो, हर जगह ऐसा लगता है कि वो खिड़कियां बंद हो रही हैं। तो ये संवाद की खिड़कियां क्या वाकई बंद हो रही हैं सर?
अगर ऐसा हो रहा है तो वह बहुत ही दर्दनाक मामला है, नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म।
मैं तो पार्टी हो, पॉलिटिक्स हो, या जिस पार्टी से मैं आया, भारतीय जनता पार्टी से, जहां नाना जी देशमुख भारत रत्न हमें लेकर गए और अटल जी और अडवाणी जी, अडवाणी जी को तो हमेशा मैं मानता ही रहा हूं अपना फ्रेंड, फिलोसोफर, गाइड, गुरु और अल्टीमेट लीडर।
हम्म। हम्म हम्म जी जी। हम्म।
इन लोगों से बहुत कुछ सीखा और इन लोगों ने बाद में बिहार में मुझे कैलाशपति मिश्रा जी के हवाले किया गया, चाहे उसके पहले मदन लाल खुराना जी के अधीन भेजा गया मुझको ट्रेनिंग के लिए, जब मैं फिल्मों से स्टारडम से सीधा आया था, सामाजिक जिम्मेदारी के तहत राजनीति में आया था और राजनीति में जब आया तो भारतीय जनता पार्टी में आया था।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
यहाँ पे भी इन लोगों से बहुत कुछ सीखा और एक चीज जो सबसे अच्छी सीखी थी वो थी कि संवाद कभी संवाद में गतिरोध नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म हम्म हम्म
मैं आपने याद होगा कि मैंने इस मामले में जब इंडो चाइना चाहे इंडो पाकिस्तान चाहे जो भी बातें होती थी, मैं तो पाकिस्तान भारत सरकार के कुछ लोगों के डेलीगेशन के साथ भी गया था, वहां भी, हाँ वहां भी कहता था, यहां भी आज भी कहता हूं कि dialogues must continue, संवाद हमेशा चलते रहना चाहिए, निर्विरोध।
हम्म। हम्म। बिल्कुल साथ भी गए थे आप जी। हम्म हम्म। Very true sir. हम्म हम्म।
Must be dialogues must continue and it should be in, uninterrupted and it should be uninterruptible.
वाह जी।
ये टूटना नहीं चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
लड़ाई झगड़ा जो है वो समाधान नहीं है।
हम्म हम्म।
सबसे बड़ा प्रॉब्लम अगर है तो झगड़ा है, वॉर है, सबसे बड़ा झगड़ा वो वॉर है, वो सोल्यूशन नहीं है, वो प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी।
तो संवाद संवाद तो होना ही चाहिए, लेकिन आपने ठीक ऑब्जर्व किया, मैं समझता हूं उसी ऑब्जर्वेशन के आधार पे आपने कहा है कि अब जगह जगह देख रहा हूं, पार्टीज में भी देख रहा हूं, बाकी जगह भी देख रहा हूं, एक जोश और अहंकार या क्रोध ने जगह ले ली है संवाद की।
हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म बहुत अच्छी बात कही आपने, बहुत अच्छी बात कही आपने।
अब अहम नहीं, हम कैसे बात करें, अहम आ गया।
यस यस सर। जी जी जी।
और उसी तरह से जब ने फिल्मों की बात की तो मैं देखता हूं कि फिल्म इंडस्ट्री को लोगों ने एक तो स्लैंग करके बॉलीवुड बना दिया।
हम्म।
बॉलीवुड तो है ही नहीं, ना था ना है, ना हो सकता है बॉलीवुड, ये तो फिल्म इंडस्ट्री है रहा है।
मैंने नहीं बोला सर बॉलीवुड। जी जी। जी। जी जी जी।
हम देखिए हमारे दोस्त और ये नेशनल आइकॉन अमिताभ बच्चन भी कभी बॉलीवुड नहीं बोलते हैं, मैं भी संबोधित नहीं करता हूं बॉलीवुड कह के, लेकिन हाँ इसीलिए मैंने आपको कहा, नोटिस किया मैंने, अच्छा लगा मुझे।
हम्म। जी जी। मैंने भी नहीं कहा सर। जी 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 जी। हम्म
तो एक तो बॉलीवुड बॉलीवुड कह देते हैं, दूसरा फिल्म इंडस्ट्री को, दूसरा जब भी देखो फिल्म इंडस्ट्री पे जोरदार अटैक हो जाता है, एकदम फेवरेट जो कहता है ना, एकदम व्हिपिंग हॉर्स है, एक घोड़े को चाबुक चलाना हो वही घोड़ा है जो कुछ नहीं बोलेगा, फिल्म इंडस्ट्री सब कर दो।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अभी ऐसी ऐसी बातें हो रही हैं, ऐसा नहीं कि सारे लोग दूध के धुले होते हैं।
हम्म।
और मैं कहूंगा किसी भी जगह, चाहे पॉलिटिक्स हो कि मीडिया हो कि कॉर्पोरेट हाउसेज हो, सारे को कुछ उतार चढ़ाव अच्छे बुरे तो हर जगह होते हैं, दूध के धुले नहीं होते हैं।
किसी भी हम्म। हम्म। हम्म।
अभी आप ही देखिए, अभी हल्ला चल रहा है कुछ ड्रग, कहां से दिशा कहां से कहां जा रही है।
हम्म।
अब ड्रग मेन मुद्दे से हटते हुए अब ये इतने सालों से एनसीबी है, कंट्रोल ब्यूरो नारकोटिक्स का, कब से है, आज अचानक ऐसा लग रहा है जैसे पहली बार ऐसा हो रहा।
जी, हम्म। नारकोटिक्स का।
हालांकि मैं खुद कहता हूं, मैंने खुद एंटी ड्रग्स के लिए बहुत कैंपेन किया है, मैं आज भी एंटी ड्रग्स और एंटी टोबैको के लिए भी कैंपेन करता हूं।
हम्म।
अभी मैं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के लिए बिहार में अभी मैंने अपनी आवाज दी थी और मैं अपना वीडियो भेजा था, से no to drugs, yes to life.
क्या बात जी। हम्म। बहुत बढ़िया। hmm. हम्म। हम्म।
जिंदगी को हाँ बोलो, ड्रग्स को हमेशा ना बोलो, एंड शन टोबैको।
जी। जी।
टोबैको हमेशा के लिए छोड़ो, ये घातक है, ये मार डालती है आपको, आपके समाज को, आपके परिवार को और आपके देश के लिए, विश्व के लिए बहुत ही घातक है टोबैको।
जी। हम्म। हम्म।
मैं तो खुद एक जमाने में सिगरेट पीता था, लेकिन जब मुझे महसूस हुआ तो बगैर किसी ऑल्टरनेटिव के, ये नहीं कि उसके बदले में चिकलेट ले लिया, च्युइंगम ले लिया, कुछ नहीं, Will power, संकल्प के साथ हमने छोड़ा।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं आज भी यंगर जनरेशन को, लोगों को कहता हूं कि सब गुटखा है, खैनी है, सिगरेट है, तंबाकू है, या इस तरह का कोई चरस गांजा है, या कोई इस तरह का आप जो लेते हो, अगर लेते हो तो, या परिवार में कोई लेता है तो उनको निजात दिलवाओ, उनको छुड़वाओ, उनको सपोर्ट करो, मदद करो।
जी। हम्म। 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 हम्म।
और किसी जो भी लेता है वो कोई गलत आदमी नहीं है, वो आदमी बैड नहीं है, सैड हो सकता हमारे ही परिवार का, हर परिवार में है, कोई ऐसा परिवार कह सकते हैं जिस परिवार में कोई भी ये टोबैको का आदि ना हो या कोई ना कोई टोबैको न लेता हो, लेते हैं, लेकिन उन सैड हो सकते वो बैड नहीं है।
हम्म। जी। ले सकते, बिल्कुल जी। हम्म।
उन जैसे पेशेंट से हम पेशेंटली ट्रीट करते हैं, उसी तरह से कोई टोबैको और ड्रग का शिकार हो तो उसको हमको बड़े पेशेंटली लेकिन संकल्प के साथ डील करना चाहिए।
क्या बात है। हम्म। जी।
I am sure कामयाबी मिलेगी। लेकिन अभी क्या हो रहा है, फिल्म इंडस्ट्री की बात कर रहा था, जो लोग भी हैं, कर साहब फिल्म इंडस्ट्री की यहाँ जांच करवा लो, हमारा अपना है, हमारे अपने परिवार का है, बहुत ही अच्छा लड़का है, बहुत ही मैं मानता हूं उसको।
हम्म। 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 जी। जी।
आपके यहाँ मंत्री हैं मध्य प्रदेश में, एकदम बहुत घराना है, बहुत ही उनके प्यार है उनसे, ओ विश्वास सारंग, ओ विश्वास सारंग, सारंग जी के बेटे हैं, बड़े सारंग जी भी इतने बढ़िया आदमी, उनका बेटा विश्वास सारंग।
जी। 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 बिल्कुल। जी। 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 विश्वास सारंग जी। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन शायद लगता है उसने कहीं या तो राजनीतिक मजबूरी में या कोई जल्दबाजी में या स्लिप कर गए वो, और उन्होंने कह दिया साहब कि सो
हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
सारे फिल्म इंडस्ट्री के लोगों का की जांच होनी चाहिए और सबको टेस्ट करना चाहिए कौन ड्रग्स पे है कौन नहीं है, तब ताकि उनकी सही पहचान होगी।
हम्म। जी। हम्म।
ऐसा ही कुछ कहा उन्होंने।
जी हाँ, जी हाँ, जी।
अच्छा, बढ़िया बात है, आपने सारी फिल्म इंडस्ट्री को एक साथ लपेट दिया, तो अगर ऐसा ही कहते हैं तो सारे पॉलिटिकल इंडस्ट्री में क्यों नहीं होना चाहिए, संसद में क्यों नहीं होना चाहिए?
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जितने लोग पॉलिटिक्स में हैं आज, या आपके मंत्रीगण जो हैं, जो वो उन लोगों पे क्यों नहीं होना चाहिए जो कि जिन्होंने कि सरकार महामारी के बीच में सरकार बनाने और सरकार गिराने के चक्कर में लगे हुए थे, उन लोगों पे वो देखना चाहिए कि वो नशे में तो ऐसा काम नहीं कर रहे थे।
हम्म। हम्म। जी। जी।
महामारी से हाहाकार था।
हम्म, हम्म।
नमस्ते ट्रंप के बाद जो हंगामा हुआ है पूरे देश में, जिसको लोग बचाने और संभालने की कोशिश करते हैं, और चारों तरफ उस समय आप सरकार बना रहे थे और सरकार गिरा रहे थे आपके लोग, तो उस समय क्यों नहीं है कहीं देखे तो सही कि कहीं वो नशे में तो नहीं थे, कोई ड्रग का इस्तेमाल तो नहीं किया था, उनका भी चेक होना चाहिए।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
What is right for Peter should be right for Paul.
जी।
जो पीटर के लिए सही है वो पॉल के लिए भी सही होना चाहिए।
हम्म, हम्म। मैंने देखा कि मुंबई फिल्म जगत में, भारतीय सिनेमा जगत में शत्रुघ्न सिन्हा सर तो बहुत मुखर हैं, लेकिन और जो बड़े नामचीन लोग हैं जो अगर सामने आते और एक राय बनाते और कहते कि ये हम पर छोड़ दीजिए, हमने खून पसीने से सींचा है, हमारे एंसेस्टर्स ने सींचा है। सर आपके यहाँ एक चुप्पी है मुंबई फिल्म जगत में, भारतीय सिनेमा जगत में, और ये चुप्पी कई बार उन लोगों को बोलने के लिए आगे मंच दे देती है। माफ कीजिएगा, मैं भी ये कहूंगा कि उनके, उनका कितना कद है और कितना उनका पद है और कितनी उनकी वॉइस है सर।
मैं शरद जी इसके जवाब में ही कहना चाहूंगा, संक्षेप में कह सकूं तो, कि कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, वरना यूं ही कोई बेवफा नहीं होता।
हम्म। <laughs> बिल्कुल साहब है।
उनकी कुछ मजबूरियां होंगी, कुछ लोगों की, कुछ लोगों की कमजोरियां होंगी, कुछ लोग भय के शिकार होंगे, कुछ लोग बैड पॉलिटिक्स के शिकार होंगे, कुछ लोग मीडिया ने उनके साथ उनका अच्छा अनुभव पहले का नहीं रहा हो।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
कई बार उनको लगता है कि हम कुछ कहें और हमारी बातों का दूसरा अर्थ है, दूसरे तरह से पेश कर दिया जाए।
हम्म।
आपने हमारे इंटरव्यू में देखा होगा कि मैं तो सांच को आंच क्या लेकर चलता हूं, आपने देखा होगा।
<laughs> बिल्कुल इत्तेफाक।
और दूसरी बात, चंद, चंद लोगों में से हूं मैं, भाग्यशाली कहूंगा कि जिन पे अभी तक किसी किस्म का व्यक्तिगत या प्रोफेशनल भी, पॉलिटिक्स हो या फिल्मों में हो, किसी तरह का कोई आरोप नहीं लगा है।
हम्म, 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 हम्म। कोई यस। हम्म,
और मैं हमेशा प्रभु से ही मनाता हूं कि ऐसा दिन ना देखना पड़े जब किसी काम से मुझे अपने लोगों के बीच, अपने समाज, अपने बिहार, अपने देश के लोगों के सामने शर्मिंदा होना पड़े या मेरे लोगों को शर्मिंदा होना पड़े।
हम्म, हम्म, जी।
इसलिए जब जब आपने मुझे याद किया, जब जब लोग मुझे याद करते हैं, चूंकि मेरे दिल में कोई चोर नहीं है, खुलासा है, मैं एकदम आराम प्यार से बात कर सकता हूं, इसलिए मैं सामने आ जाता हूं।
हम्म, हम्म,
और जब सामने आ जाता हूं तो जैसे हमने देश की बातें की, चाइना की बातें की, लड़ाई झगड़े की बातें की, भगवान ना करे हो, लेकिन जो बेरोजगारी और मुफलिसी की बात की, जो आज इतना हंगामा चल रहा है उसकी बातें की, तो मैं यही कहना चाहूंगा, और खासकर आपके मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में तो ये मैं बहुत बार दोहरा चुका हूं कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 जी। जी जी।
आज ये दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए, भले इस चुनाव के जरिए, भले इस देश के कर्णधारों के जरिए, भले समाज के जरिए, भले आप और हमारे जरिए, लेकिन अंतोगत्वा हमारी यही ख्वाहिश है कि देश में खुशहाली हो, एकता हो, सर्व धर्म समभाव हो।
सर हम्म। जी जी वाह। हम्म। हम्म।
इसी कामना, प्रार्थना और मनोकामना के साथ मैं आपको पुनः प्रणाम करता हूं और आपका आभार प्रकट करता हूं।
बिल्कुल। हम्म। एक एक शेर आपकी भी नजर करूंगा मैं, चूंकि दुष्यंत जी की आपने बात की और हमारे इसी शहर जी जी।
बात दुष्यंत जी, मैं बहुत भाग्यशाली हूं, उनके पत्र मिला है मुझको जिसमें उन्होंने मेरी भी बहुत तारीफ की है।
वाह। क्या बात है, क्या बात आपके वजूद जी जी आपके वजूद की खनक और आपके ज़मीर की चमक को मैं ये शेर उनका डिवोट कर रहा हूँ।
उन्होंने कहा कि <laughs> हालांकि मैं उनसे कभी मिला नहीं, मैं मानता हूं उनको बहुत हूं, बहुत।
ये सारा जिस्म झुककर बोझ से दोहरा हुआ होगा, ये सारा जिस्म झुककर बोझ से दोहरा हुआ होगा, मैं सजदे में नहीं था आपको धोखा हुआ होगा।
जी,
तो ये जी बहुत शुक्रिया।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे जी।
तो आपके वजूद पर ये काफ़ी सौ फीसदी ये खरा उतरता है ये शेर, और मैं दुआ करूंगा कि मैं फिर कहूंगा कि सत्तर पार तो आप यकीनी तौर पर नहीं लगते, तीस से ऊपर जान पड़ते हैं, और आगे भी आपका ये ठहाका, आपकी ये आवाज़, और किसी के प्रति कोई भी मुखालिफत नहीं है आपकी आवाज़ में, ना बीजेपी कांग्रेस में अब आप हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि कांग्रेस ही कांग्रेस का भजन है, बीजेपी की कोई आलोचना नहीं है, मुल्क से मोहब्बत है, लोगों से मोहब्बत है, मुंबई से बेइंतहा प्यार है।
<laughs>
आपका ये प्यार, आपका ये जज्बा हमेशा बरकरार रहे, और आगे भी मैं उस अपॉर्चुनिटी को बहुत ईगरली देखूंगा जब आपसे फिर कुछ महीनों बाद बात करने का मौका मिलेगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर, आप बंसल न्यूज़ से बात करने।